हालो एव्रीवन वेलकम टू इन्फो वेन्यू मेरा नाम है बास और इस वीडियो में आपको बताऊंगा हाउ टो गेट इग्नु मार्क शीट अर्लियर दैन नॉर्मल तो इसमें आपको बताऊंगा कि मैं आप इग्नु की मार्क शीट जल्दी कैसे निकलवा सकते हैं कि देख सकते हैं आपके मांजीट भीजने में और आपको जल्दी निकलवानी है एक रीजां हो सकता है कि आपने बाचलर करिये है एग्नु से या कोई भी कोर्स के और आपको हाईयर स्टेडीस के लिए आपको और कॉलिज में एडमिशन होंगे और आपको महां माक्शीट करनी है औ और आप सोच रहो यारा मेरा इडमिशन का क्या होगा तो देखिया बिल्कुल चिंता मत कीजिए इस वीडियो में आपको मैं पता हूँगा कि आप जल्दी माक्षीट कैसे निकलवा सकते हो अपनी इगनु से यह जो मैं आपको बताने वाला हूँ यह मेरा पॉर्सनल एक्सप को जल्दी निकलवाने की तो उससे पहले आपके लिए जानना बहुत जरूरी है कि नॉर्मल सिनरीयों में माक्षीट को आने में कितना टाइम लग जाता है तो देखिये माक्षीट जो होती है वो ग्रेट कार्ट जब अब कर पुरा कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद ज इज आपके रिजर्ट आया 22 तारीक को और आपके मार्खिषीट उस्semडेशी मार्खिषेट नहीचर इक होक HEY यह आपकी माहिना लग यह हो सकत है कि कि आपका मैनि के कर्व देश आपका रिजल्ट पूरा अपडेट हुआ और 11-21 तारिक को सेप्टेंबर के वह आपकी मांक्षीट जनरेट हुई मताब 10 दिन लगे तो देखे डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज में या डिफरेंट डिफरेंट स्टूडेंट टूडेंट यह वेरी कर सकता है मांक्षीट जन मंदरा से 50 दिन लग सकते हैं मेट्रो सिटीज में आपकी मांक्षीट आने में और यह जो है यह वेरी कर सकता है फ्रॉम प्लेस तो प्लेस लाइक आप डैली में रहते हो गुड़गाओं में रहते हो गाजियाबाद NCR मतलब तो आपको जल्दी मांक्षीट मिलने के चांसे यह अगर आप रहते हो किसी रिमोट एरिया में किसी गाउ में रहते हो तो आपके मांक्षीट को आने में दो महिने तीन महिने भी सकते हैं कुछ इसके कोई एक प्रॉपर टाइम लिमिट नहीं है तो अब आपको मैं बताऊंगा तीन एक्जाम्पल्स मांक्षीट दिखाऊ आपको स्क्रीन पर आप देख सकते हो कि इतना कितना टाइम लगा डिफरेंट डिफरेंट मांक्षीट को आने में तो देखे आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हो कि पहली मांक्षीट है पीजी डिप्लोम में इन इंटराशनल बिजनस की मांक्षीट है इस कोर्स का जो रि सिर्फ और उस जनरेट होने के बाद मार्क शीट प्रोसेसिंग में जाती है तो उसका मतलब स्पीड पोस्ट वगएरा तयार किया जाता है पोस्ट से आपको भेजी जाती है अब दूसरा के इस देख सकते हैं आप स्क्रीन पर देखिए यह बीएस सी की मार्क शीट बीडीपी देखिए इस मार्क शीट को जनरेट होने में एक महीना लग गया और इसके बाद लगा लो आप 10 से 12 दिन मार्क शीट को आपके घर तक पहुशने में तो कितने 42 से 42 दिन 45 दिन मान लो आपकी लग जाएंगे अब तीसरा केस देखो आप यह देखो सर्टिफिकेट इन अरबिक की मार्क शीट है इसके अपडेट देख सकते हो यह 11.08.2017 मतलब 11.08.2017 को यह जो है इसका रिजल्ट पूरा अपडेट हुआ और यह मार्क शीट कब जनरेट ह इसके बाद पूरा अपडेट होई 21 तारिक आउगस 2017 को देखे इसमें दस दिन लग गए तो तो दिखे डिफरेंट कोर्स तो कोर्स डिपेंड कर सकता है और यह जो डेज हैं यह वेरी कर सकते हैं फॉम इंस्टूरेट तूडेट तूडेंट तो अगर मैं जनरेट इसकी मा आपकी उसके बाद होता है आपके स्पीट पोस्ट या जो भी पोस्ट की जरीए इगनु भेशता है मांक्षिट उसमें टाइम तो पंदरा से पचास दिन साथ दिन लग जाते हैं मांक्षिट को आने में अब देखिए आपको जल्दी मांक्षिट निकलवानी है और आप कै से अपनी मांक्षिट को जल्दी निकलवा सकते हैं तो इसके निए देखिए आपको क्या करना होगा कि आपको सबसे पहले जाना होगा इगनु मैदानगडी स्टूडेंट इवैलिएशन डिवीजन वहां ब्लॉक बारा में जाईए आप महां से आपको इगनु की मांक्षि रिजल्ट जो है वो अपडेट हो गया था 22 अगस्ट 2017 को और मुझे अपनी युनिवर्सिटी में मांक्षिट सब्मिट करें थी 25 सप्टेंबर जो की ड्यू डेट थी और देखिए 21 सप्टेंबर की तारिक आगई थी और मेरी मांक्षिट तब तक नहीं आई थी मेरे जो य एक दिन क्या करा मैंने मैं मैं मैंदानगड़ी खुद पहुच गया मैंदानगड़ी ब्लॉग 12 स्टूडेंट एवालुईशन डिविजन वहां आपको एक गाड मिलेगा महां गाड मिला उसने मुझे एंट्री करवाई कि आप क्यों आए हैं अप एंट्री करेंगे फिर व एक अप्लिकेशन लिखी कि मुझे क्यों माकशीट चाहिए मुझे जल्दी माकशीट चाहिए तो उन्होंने क्या करा मुझे मैं 22 सब्टेंबर को गया था मुझे आदे उस दिन बारिश हो रही थी और उसी दिन मुझे उन्होंने एक गड़ घंटे में मिल में बाप बैठ और मुझे उसी दिन माकशीट उन्होंने दे दी क्यों देखें वह माकशीट अल्रेडी जनरेट हो चुकी थी उसी दिन यह मेरी बहुत अच्छी किस्मत थी तो मुझे हाग क्या हाथ माकशीट मिल गई उसी सेम डे मैंने वहां से माकशीट ली और उन्होंने मुझे एक क्ल करता है कि आपके माक्षिट जनरेट हो चुकी है नहीं अगर आपके माक्षिट जनरेट हो चुकी है तो आप इगनों के मैदान गड़ी से अपना वैलेड रिजन देके निकलवा सकते हैं लेकिन अगर वो जनरेट ही नहीं हुए तो इसमें आपको माक्षिट निकलवाने में प्रफूर आप को वीडियो पसंद दो आपकी मुझे बताएं कि आपकी मांगशिट आने में कितना टाइम लगा ताकि जो नयू students हैं जो इगनू में अभी enroll हुए हैं वो भी थोड़ा जान सकें कि from individual to individual कितना कितना time लग जाता है mark sheet को आने में तो नीचे आप comment करें thank you and have a nice day